Hello friends, welcome to YouTube channel CTET and TET preparation. अगर आप भी सीटेट वन टू फाइव यानी पेपर वन का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो चैनल को फटाक से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको जो भी सिलेबस है उसके अनुसार पूरा पढ़ाया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास फाइव का जो चैप्टर सिक्स से है मैथ का, मैं तेरा गुणनखंड गुणज तू मेरा, उसको हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। चैप्टर फाइव तक ऑलरेडी हम लोग एक्सप्लेन कर चुके हैं, उसका लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। हम्म, तो चलिए फटाक से स्टार्ट करते हैं। चूहा और बिल्ली। भूखी बिल्ली कुंजन चूहे को पकड़ने की कोशिश कर रही है। भूखी बिल्ली, ये जो बिल्ली है इसका नाम नहीं दिया है, भूखी बिल्ली है ये। और ये कुंजन चूहा, ये जो चूहा है इसका नाम कुंजन है, इसको पकड़ने की कोशिश कर रही है। कुंजन अभी चौदह पर है, कुंजन जो है अभी चौदह नंबर पर है और एक बार में दो खाने कूद सकता है। और ये जो चूहा है एक बार में दो खाने कूद सकता है, मतलब चौदह से डायरेक्ट ये सोलह पे जा सकता है। बिल्ली तीन पर है, बिल्ली अभी तीन पर है, वह एक बार में तीन खाने कूद सकती है। और बिल्ली जो है एक बार में तीन खाने, मतलब तीन से डायरेक्ट छः पर, छः से डायरेक्ट नौ पर, नौ से डायरेक्ट बारह पर, ऐसे वो कूद सकती है। अगर चूहा अट्ठाईस पर पहुंच जाए, अगर चूहा जो है चौदह के बाद सोलह होगा, सोलह के बाद अठारह, अठारह के बाद बीस, बीस के बाद बाईस, ऐसे करते हुए अट्ठाईस पर पहुंच जाए तो वह बिल में छिप सकता है। अट्ठाईस पर पहुंचने पर वह बिल में क्या होगा, चूहा छिप जाएगा, क्योंकि अट्ठाईस पर एक बिल बना हुआ है, वहाँ पर वह छुप जाएगा। पता लगाओ कि क्या चूहा बच पाएगा। अब हमको पता लगाना है कि क्या चूहा बच पाएगा। अब देखिए बिल्ली कहाँ पे है, तीन पर है, तीन से वो कहाँ पर जा सकती है, छः पर, छः से फिर नौ पर, नौ से फिर बारह, बारह से फिर पंद्रह, पंद्रह से फिर अठारह, अठारह से फिर इक्कीस, इक्कीस से फिर चौबीस, चौबीस से फिर छब्बीस, छब्बीस से फिर सत अट्ठाईस, इक्कीस का चौबीस, चौबीस का फिर सत्ताईस और सत्ताईस के बाद फिर तीस, छब्बीस अट्ठाईस नहीं है, तीन तीन ये जंप कर रहा है। और चूहा अगर कूदना चालू करे तो चौदह के बाद सोलह, सोलह के बाद अठारह, बीस, बाईस, ऐसे करते हुए चौबीस, तो चौबीस पर आने के बाद जब चौबीसवां बॉक्स पर ये बारह तेरह चौदह करते हुए जब चौबीसवां बॉक्स पे जाएगा तो चौबीसवां बॉक्स पे चूहा और बिल्ली दोनों एक ही बॉक्स पे आ जाएगा। तो चौबीसवां बॉक्स पे वो चूहा जो है वो बिल्ली से पकड़ा जाएगा, मतलब नहीं बच पाएगा। वे खाने जिस पर चूहा कूदा, हाँ चूहा किस किस खाने पर कूदा, तो चूहा चौदह पे कूदा, फिर सोलह पे कूदा, फिर अठारह, फिर बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, ऐसे अब चौबीस तक, चौबीस पे तो वो पकड़ा जाता है, तो इसको हम लोग मेंशन कर देंगे। फिर वे खाने जिस पर बिल्ली कूदी, बिल्ली किस खाने पे कूदी, तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इक्कीस, चौबीस।
ठीक, ये हम लोग लिख लेंगे। फिर क्या है, वे खाने जिस पर बिल्ली और चूहा दोनों कूदे, तो वैसा तो एक ही खाना है, वो है चौबीसवां खाना। क्या चूहा बच सकता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नहीं बच सकता है, क्योंकि चौबीसवां खाने पर चूहा जो है, बिल्ली जो है चूहा को पकड़ लेगी। पता करो अगर बिल्ली पाँच से शुरू करके एक बार में पाँच खाने कूदती है, बिल्ली अगर पाँच से शुरू करे और एक बार में पाँच खाने कूदती है और चूहा आठ से शुरू करके एक बार में चार खाने कूदता है, तो क्या चूहा बच पाएगा? अब देखिए, समझिए बात को। बिल्ली पाँच से शुरू करता है, एक बार में पाँच पाँच खाने कूदता है, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, इस तरह से बढ़ते हुए पैंतीस, चालीस, ऐसे चला जाएगा। और चूहा एक बार आठ से शुरू करता है और एक बार में चार खाने कूदता है, तो आठ से बारह, बारह से सोलह, सोलह से बीस, तो चूहा क्या होगा, इसमें नहीं बच पाएगा, क्योंकि बीसवा खाने पे जो है चूहा और बिल्ली एक साथ मिल जाएगा और चूहा बिल्ली चूहे को पकड़ लेगा, तो मतलब नहीं बच पाएगा। फिर पेज नंबर सतासी में हम लोग देखते हैं, सतासी को हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, पेज नंबर अट्ठासी को देखते हैं। मोटो का इंतज़ार। मोंटो बिल्ली किसी के लिए इंतज़ार कर रही है, क्या तुम्हें पता है कि वह किसके लिए इंतज़ार कर रही है? इसे मालूम करने का एक तरीका। अब यहाँ पर एक फिगर दिया हुआ है जिसमें ये बिल्ली आप देख रहे हैं और यहाँ पर इस तरह से पूरा नंबर लिखा हुआ है, एक दो तीन चार करते हुए पचास तक, और ए बी सी डी इस तरह से कुछ लिखा हुआ है। हर एक संख्या जो दो से भाग हो सकती है उस पर लाल बिंदु से निशान लगाओ। हर वो संख्या जो दो से विभाजित हो सकती है, जैसे साठ दो से विभाजित हो सकती है, अंठावन, छप्पन, चौवन, बावन, उसका फिर पचास, अड़तालीस, सब पे क्या बोल रहा है, दो ना लाल बिंदु से निशान लगाना है, मतलब इसको आप लाल बिंदु से निशान लगा दीजिए। हम्म फिर क्या है, उन संख्याओं पर जो तीन से भाग हो सकता है पीले बिंदु से निशान लगाओ, और जो तीन से विभाजित हो सकती है उस पर पीले बिंदु से निशान लगाना है। जो तीन से विभाजित कौन कौन हो सकता है, तीन हो सकता है, छः हो सकता है, नौ हो सकता है, फिर बारह हो सकता है, फिर पंद्रह हो सकता है, फिर अट्ठारह हो सकता है, फिर इक्कीस हो सकता है। तो ऐसे हमको निशान लगा लेना है। हम्म फिर आपका साठ हो सकता है, फिर आपका फिफ्टी सेवन हो सकता है। इस तरह से हमको सारे बिंदु पर निशान लगाना है। ऐसे कौन से खाने हैं जिस पर, अच्छा और चार से भाग होने वाली संख्याओं पर नीले बिंदु का निशान लगाना है। सबसे पहले हम लोग दो दो वाले पर लगाए थे, फिर तीन वाले पर लगाए थे और फिर चार बार, चार से विभाजित होने वाले पर। चार से कौन विभाजित हो सकता है? सिक्सटी हो सकता है, फिर फिफ्टी सिक्स छप्पन हो सकता है, फिर बावन हो सकता है, फिर अड़तालीस हो सकता है। तो इस तरह से हमको निशान लगा लेना है, ठीक। इन खानों के ऊपर कौन से अक्षर है, इन अक्षरों को क्रम में लिखिए। हम्म तो हमको क्या करना चाहिए, जो दो जो दो से भी डिवाइड हो सकता है, तीन से भी डिवाइड हो सकता है और चार से भी डिवाइड हो सकता है। तो ये तीन से हो सकता है पर दो से नहीं हो सकता है, ये चार से हो सकता है, दो से हो सकता है पर तीन से नहीं हो सकता है। तो इधर अगर हम लोग आगे की तरफ बढ़ते जाएं तो ये तीनों अंक से डिवाइड होने वाला इस रो में कोई नहीं है, इसमें सिर्फ बारह है जो दो, तीन और चार से डिवाइड हो सकता है, मतलब एक पहला अक्षर एम हो जाएगा। फिर दो, तीन और चार से डिवाइड होने वाला इसमें कोई नहीं है। फिर इसमें भी देखें तो इक्कीस, बाईस, तेईस नहीं है, चौबीस दो से भी होगा, तीन से भी होगा और चार से भी होगा, मतलब एम के बाद क्या हो जाएगा, ओ, मतलब बारह है, चौबीस है, फिर छत्तीस आएगा, फिर अड़तालीस आएगा और फिर साठ आ जाएगा। मतलब क्या हो जाएगा, M O U S E, mouse, मतलब ये माउस बन गया। ऊपर इन अक्षरों को क्रम में लिखे तो इन अक्षरों को क्रम में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, M O U S E. फिर पेज नंबर एटी नाइन को हम लोग देखते हैं। पेज नंबर एटी नाइन है म्याऊं खेल। इस खेल को खेलने के लिए सब लोग एक गोले में खड़े होते हैं। एक खिलाड़ी बोलता है एक, अगला खिलाड़ी कहता है दो, ऐसे ही खेल चलते रहता है। जिस खिलाड़ी को तीन या फिर तीन से भाग होने वाली संख्या बोलनी है उस संख्या की जगह म्याऊं कहेगा। जो म्याऊं कहना भूल जाएगा वह खेल से बाहर हो जाएगा। आखिरी बच्चा खिलाड़ी, जो आखिरी खिलाड़ी बच जाएगा वो जीत जाएगा। तुमने कौन सी संख्या को म्याऊं में बदला? तो म्याऊं में किसको बदलना है? तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इक्कीस, चौबीस, सत्ताईस, तीस, इस तरह की जो संख्याएं हैं इसको म्याऊं में बदल देना है। हम इन संख्याओं को तीन के गुणज कहते हैं। इस तरह का जो भी संख्या है जो तीन से भाग जिसमें लग सकता है, तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इक्कीस, इस तरह की संख्या को हम लोग तीन का गुणज कहते हैं। संख्या तीन को चार से बदलकर इस खेल को खेलो। अब संख्या तीन को हम चार से बदल के खेल सकते हैं। बोल जैसे चार आएगा तो म्याऊं बोलना है, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ ऐसे आते रहेगा तो आठ आएगा तो म्याऊं बोलना है, फिर बारह आएगा तो म्याऊं बोलना है, फिर सोलह पे म्याऊं बोलना है। मतलब चार से बदला, चार का जो गुणज है, मतलब जिसमें चार से भाग लगेगा उस संख्या के बदले म्याऊं बोलना है। ये संख्याएँ चार के गुणज है। पाँच के कोई भी दस के गुणज खेलो। आप पाँच का भी गुणज खेल सकते हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच चल रहा है तो पाँच जैसे ही आएगा तो म्याऊं बोलना है, फिर दस आएगा तो म्याऊं बोलना है, फिर पंद्रह आएगा तो म्याऊं बोलना है, फिर बीस आएगा तो म्याऊं बोलना है। इसी तरह से दस के गुणज में भी आप खेल सकते हैं, दस आएगा तो म्याऊं बोलना है, बीस आएगा तो म्याऊं बोलना है, तीस आएगा तो म्याऊं बोलना है। इस तरह से इसको किया जा सकता है। फिर पेज नंबर नब्बे में हम लोग चलते हैं। पासे का खेल। दो पासे को एक साथ फेंको, पासे के ऊपर कौन सा अंक नजर आ रहे हैं। पासा पर हमारा क्या होता है, एक दो तीन चार पाँच छः लिखा हुआ होता है। दोनों को एक साथ फेंकना है और दोनों पर कौन सा अंक नज़र आ रहा है इसको हमको देखना है। इन दोनों इन आ, इन अंकों की दोनों अंकों वाली संख्या बनाओ। अब ये जो संख्या आ रहा है, जैसे यहाँ पे फिगर में आपको दिख रहा है, पहले में एक है और दूसरे में चार है, तो दो अंकों वाली संख्या क्या हो गया, चौदह हो गया। अगर यह संख्या गोले के बाजू में लिखी गई संख्या का गुणज है, अगर ये जो संख्या आ रहा है ये गोले, ये जो गोला जो है उसके बगल में लिखी हुई संख्या के बराबर आ रहा है, जैसे यहाँ पर है छः चार पाँच सात, इसका गुणज है, तो इसका गुणज के रूप में जो आ रहा है तो वो हमको चेक करना है। अगर यह संख्या गोले के बाजू में लिखी हुई संख्या गुणज है तो तुम उसे गोले में लिख सकते हो। अब तुम्हारे दोस्त की बारी है, जो दस बार में ज़्यादा संख्या लिखेगा वह जीत जाएगा। आपको क्या करना है, दो पासे को फेंकना है। जैसे सब मान लीजिए कि आप है और आपका एक दोस्त है, तो आप फेंके तो आ गया दो और चार, तो आप इसमें लिख देंगे छः। आपका आपका दोस्त का कुछ तीन आ गया और चार आ गया तो वो नहीं लिख सकता इसमें, वो इसमें लिखेगा साथ में। फिर पासे को फेंकना है और एक बार आपको एक आ गया और फिर तीन आ गया, तो तीन एक चार, तो आप इसमें चार लिख देंगे। फिर आपके दोस्त को सपोज कीजिए कि दो और दो आ गया तो वो भी इसमें चार लिख सकता है। फिर आपको एक बार तीन और तीन आ गया तो आप छः में लिखेंगे, और आपके दोस्त को आ गया तीन और दो तो वो पाँच में पाँच लिख देगा। मतलब कि दस बार करने में जो ज़्यादा बार इसमें अंक लिखेगा, मतलब कि ये जो बगल में अंक है उसके बराबर अंक जिसको ज़्यादा बार आएगा वो खेल को जीत जाएगा। अब देखिए इसमें मेरे पासे में तीन और दो है, अगर मैं तेईस बनाता हूँ तो वह किसी भी संख्या का गुणज नहीं है, इसलिए मैं बत्तीस बनाऊंगा। हम्म, अब जैसे बत्तीस बना तो किसी संख्या का गुणज नहीं है।
जो कि चार जो कि चार का गुणज है और इसे लाल गोले में रख दूँगा। जैसे मान लीजिए कि आ, मैंने जोड़ दिया है, वो थोड़ा सा गलती हो गया। जैसे मान लीजिए कि जब पासे को उछाला तो आप पासे का आपका एक आया और एक दो आ गया, तो दो एक तीन नहीं करके तीन नहीं लिखना है। बारह, बारह किसका गुणज है? छः का गुण गुणज है, आप इसमें भी लिख सकते हैं। बारह फिर किसका गुणज है? चार का भी गुणज है, तो आप इसको इसमें भी लिख सकते हैं। फिर क्या करना है, फिर आप पासे को उछालें तो आपका एक बार चार आ गया और दूसरा बार छः आ गया, तो फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स इसमें किसी का गुणज नहीं है, उसको छोड़ देना है। फिर एक बार आपका दोस्त पासा उछालता है तो उसको तीन आता है और फिर पाँच आता है, तो पैंतीस, पैंतीस किसका गुणज है? पाँच का भी है और सात का भी है। फिर सपोज कीजिए कि आप पासे को उछालते हैं, आपको सिक्स आता है और फिर फोर आ जाता है, तो सिक्सटी फोर किसका गुणज है? सिर्फ फोर का गुणज है, तो सिक्सटी फोर इसमें डाल देंगे। मतलब इस तरह से करके इस गेम को खेला जा सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पेज नंबर 90 तक ही रहने देते हैं। 90 के बाद जो बाकी के पेज बचे हैं इस चैप्टर के, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो thanks for watching the video, हमारे साथ बने रहिए।